हारत में शम्ता की कभी कमी न तब थी न कमी अब अगर दस देशों के पास एकी तरह के डिफेंस उपकरण होगे तो आपकी सेनाओं की कोई यूनिक नेस नहीं रहे जब हम बहार से अस्त्र सस्त्र लाते हैं तो उसके प्रक्रिया इतनी लब्बी होती है कि जब वो हमारे सुरक्षाबरों तक पहुंते हैं तब तक उसमें से कई आउट्डेटर हो चुके होते हैं आज हमारी पोच के पास भारत में बने साजो सामान होते हैं तो उनका आत्ममिस्वास उनका गर्व भी नई उचाई पर पहुंता है बीते कुछ वर्षों से भारत अपने डिफेंस सेक्टर में जिस आत्मंदिर भरता पर बल दे रहा है उसका कमिट्मेंट आपको इस वर्ष के बजेट में भी दिखेगा सात्यों गुलामी के कालखन में भी और आजादी के तुरंत बाद भी हमारी डिफेंस मैनिफेक्टरिंग की ताकत बहुत ज़्यादा थी दूसरे विश्वयूत में भारत में बने हत्यारों ने बड़ी भूमी का निभाई थी हाला कि बाद के वर्षों में हमारी ये ताकत कमजोर होती चली गई लेकिन ये दिखाता है कि भारत में शम्ता की कभी कमी न तब थी न कमी अब है साथियों सुरक्षा का जो मुर्ज सिधांत है वो ये है कि आपके पास अपना कस्टमाइज और यूनिक सिस्टम होना चाहिए तब ही वो आपकी मदद करेगा अगर दस देशों के पास एकी तरह के डिफेंस उपकरण होगे तो आपकी सेनाओं की कोई यूनिकनेस नहीं रहेगी यूनिकनेस और सर्प्राइज अलिमेंट ये तब ही हो सकते हैं जब उपकरण आपके खुद के देश में विख्सित हो साथियों इस साल के बजेट में देश के भीतर ही रिसर्च डिजाइन और डेवलोप्मेंट से लेकर मैनुफेक्टरिंग तक का एक बाइब्रेंट इको सिस्टिम विख्सित करने का ब्लूप्रिंट है रक्षा बजेट में लगभग 70% सिरफ डोमेस्टिक इंडस्ट्री के लिए रखा गया है डिपेंज मिनिस्ट्री अब तक दो सो से भी जादा डिपेंज प्लेटफरम्स और एक्विप्मेंट की पॉजिटिव इनिजनाइशन लिस्ट जारी कर चुकी है इस लिस्ट की गोश्णा के बाद दोमेस्टिक प्रोकॉर्मेंट के लिए लगभग 54,000 करोड रुपी करीब 54,000 करोड रुपी के कॉंट्रेक्ट साइन किये जा चुके है इसके अलावा साड़े चार लाग करोड रुपी से जादा मुल्ले के उपकरणों से जुड़ी खरीच पक्रिया भी अलग-अलग स्टेजिंग में है बहुत जल्द तीसरी लिस्ट में आने वाली है यह दिखाता है कि हम देश में ही डिपेंस मैनिफेक्टिरिंग को किस तरह सपोर्ट कर रहे हैं साथियों जब हम बहार से अस्त्र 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 लाते हैं तो उसकी पक्रिया इतनी लब्बी होती है कि जब वो हमारे सुरक्षा बलो तक पहुंचते हैं तब तक उसमें से कई आउट्डेटर हो चुके होते हैं इसका समाधान भी आत्मन दिर्भर भारत अभियान और मेकिन इंडिया में ही है मैं देश की सेनाओं की भी सराना करूंगा कि वो भी डिपेंस सेक्टर में भारत की आत्मन दिर्भरता का महत्व समझते हुए बड़े महत्वपुन नेने ले रहे हैं आज हमारी फोच के पास भारत में बने साजो सामान होते हैं तो उनका आत्मविस्वास उनका गर्व भी नई उचाई पर पहुंता है और इसमें हमें सीमा पर डटे जमान है हमारा जन्ना उससे मुच्छा होना चाहिए यह हमारे जमान की भावना होती है हमारा देश का सहिनिक इस भावना के साथ सीमा पर डटा रहता है भारत में बनी चीजों को लेकर उसके मन में एक अलग स्वाविमान होता है इसलिए हमारे जो रख्षा उपकरन होते हैं उनके लिए हमें अपने सैनिकों की भावनाओं का आदर करना चाहिए यह हम तभी कर सकते हैं जब हम आत्मनिर्वर होंगे साथियों पहले के जमाने में युद्ध अलग अलग तरीके से होते थे पहले युद्ध के साजों सामान में परिवर्तन आने में दसकों लग जाते थे लेकिन आज युद्ध के हतियारों में देखते ही देखते बढ़लावा जाता है आज जो सस्त्र है उन्हें आउट अपडेट होने में समय नहीं लगता है जो आधुनिक टेकनोलोजी आधारी जद्यार है वो तो और भी जल्दी आउट अपडेट हो जाते हैं बारत की जो आईटी की ताकत है वो हमारा बहुत बड़ा सावर्थ है इस ताकत को हम अपने रक्षा क्षेत्र में जितना ज़्यादा इस्तिमाल करेंगे हमें उतने ही सुरक्षा में हम आस्वस्त होंगे जैसे अब साइबर सिक्यूरिटी के बार ले ले अब राई का यह वो यह घतियार बन गया है और वो कोई सिरब डिजिटल एक्टिमिटी के लिए सिमित नहीं रह गई है यह राष्ठ की सुरक्षा का विशे बन चुका है सात्यों यह भी आप भलिबाती जानते हैं कि डिफेंस सेक्टर में हमेशा किस तरह का कंप्रिशन रहा है पहले के समय में बाहर की कंपनियों से जो जामान सामान खरीदा जाता था उसमें अक्सर भाती-भाती के आरोप लगते थे मैं उसकी गहराई में जाना नहीं चाहता हूँ लेकिन यह बात सही है कि हर खरीदी से विवात पैदा होता था अलग- अलग मैनेफक्चर के बीच जो कंप्ठीशन होता है उसके कारण दूसरे के प्रोरट को नीचा दिखाने का अभया निरंतर चलता रहता है और उसके कारण और कवंपुजन भी पैदा होता है आशंका भी पैदा होती है और प्रश्टाचार के दर वाजय मी खुल जाते हैं कौन सा हाथियार अच्छा है कौन सा हाथियार खराब है कौन सा हाथियार हमें उप्योगी है कौन सा उप्योगी नहीं है इसे लेकर भी बहुत कंफुजन क्रियेट किया जाता है बहुत योजना पुर्व किया जाता है कॉर्परेट वल्ग की लड़ाई का वो हिस्सा होता है आत्मंदिर भरत भारत अप्यान से हमें ऐसी अनेक समस्याओं का भी समाधान मिलता है फ्रेंट्स जब पूरी निष्टा के साथ संकल्प लेकर हम आगे बढ़ते हैं तो क्या परना माते हैं इसका एक बहत्रिन उधारन हमारी ओडिनेंस फैक्टरिया है हमारे रच्षा सचीव ने अभी इसका बड़ा वरन भी किया गत्वर्ष के पहले हमने साथ नई डिफेंस पुब्लिक अंडर्टेकिंस का निर्मान किया था आज ये तेजी से बिजनेस का विस्तार कर रही है नए मार्केट में पहुंच रही है एक्सपोर्ट के ओर्डर्स भी ले रही है ये भी बहुत सुखद है कि बीते पांक छे सालों में डिफेंस एक्सपोर्ट में हमने छे गुणा वुद्धी की हैं आज हम पचरतर से भी जागा देशों को मेड इन इंडिया डिफेंस एक्विपमेंट्स और सर्विसे दे रहे हैं मेक इन इंडिया को सरकार के पोच्छान का पढ़नाव है कि पिछले साथ सालों में डिफेंस मैंडिफेक्शिंग के लिए तिन सो पचाँ से भी अधिक नए इंडिस्ट्रियल लाइसेंस इश्यू किये जा चुके हैं जबकि दोहजार एक से दोहजार चौदा के चौदा वर्सों में सिरफ दोसो लाइसेंस जारी हुए थे फ्रेंट्स प्रावेट सेक्टर भी डियार यो और डिफेंस प्लस डिफेंस प्येश्यूस इसकी बराबरी पर आएं इसलिए डिफेंस आर एंडि बजेट का पचीस परसेंट इंडस्ट्री स्टार्ट अप्स और एकडेमिय के लिए रखा गया है बजेट में स्पेशल परपज वहिकल मोडल की ववस्ता भी की गई है ये प्राइवेट इंडस्ट्री के रोल को सिर्फ एक वेंडर या सप्लाइर से आगे एक पार्टनर के रुप में स्थापीत करेगा हमले स्पेश और ड्रोन सेक्टर में भी प्राइवेट सेक्टर के लिए नई संभावनाएं बनाई हैं उत्रपदेश और तमिलनाडु के डिपेंस कोरिडोर्स और इनका पी एम गतिशक्ती नेस्टर मास्टर प्लान के साथ इंटिग्रेशन देश के डिपेंस सेक्टर को जरूरी ताकत देंगे साथियों ट्रायल टेस्टिंग और सर्टिफिकेशन की व्यवस्ता का ट्रांस्परंट टाइम बाउन प्रेग्मेटिक और निश्पक्ष होना एक वाइब्रेंट डिपेंस इंडिस्ट्री के विकास के लिए बहुत जरूरी हैं इसके लिए एक इंडिपेंडेंट सिस्टिम समस्याओं को दूर करने में उप्योगी सीद्ध हो सकता है इसे देश में जरूरी स्किल सेट के निर्माण में भी मदद मिलेगी फ्रेंट्स आप सभी से देश की बहुत सारी उम्मीदे जुड़ी हुई हैं मुझे विश्वास है कि इस चर्चा से डिपेंस सेक्टर में आत्मनिर भरता के लिए नए रास्ते बनेंगे मैं चाहता हूँ आज सभी स्टेकोडर से हम सुनना चाहते हैं हम आप लोगों को लंबे भाशन देना नहीं चाहते हैं यह आज का दिवस आपके लिए हैं आप प्रेक्टिकल चीजे लेकर क्या हिए बताईए अब बजेट निजारित हो चुका है एक अप्रिल से नया बजेट लागू होने वाला है हमारे पाथ तैयारी के लिए यह पुरा महिना है हम इतना तेजी से काम करें कि एक अप्रिल से ही चीजे जमीन पर उतरना शुरू हो जाए यह यह जो एक्सरसाइज है ना इसलिए है हमने बजेट को भी एक महिना प्रिपॉन करने की पद्धती डेवलप की है इसके पीछे भी इरादा यही है कि हमें एक्चुली बजेट लागू होने से पहले सभी डिपार्टमेंट को, स्टेग होलर्स को, पब्लिक प्राविट पार्टर से मोडिल को तैयारिया करने का पूरा अवसर मिले ताकि हमारा समय बरबाद न हो मैं आप सबसे आगरह करता हूँ ये देश वक्ति का काम है ये देश सेवा का काम है हम आईए मुनाफा कब होगा, कितना होगा वो बात में सोचिए पहले देश को ताकतवर हम कैसे बनाए इस पर सोचिए मैं आपको निमंतर देता हूँ और मुझे खुशी है कि आज हमारी सेना सेना के हमारे तीनों हांग बड़े उमंग और उत्सा के साथ इन कामों में पूरी इनिशेटिव ले रहे हैं पूत्सान दे रहे हैं हम यह मोका हमारे प्राइवेट पार्टी के लोगों ने खोना नहीं चाहिए